हेलो एवरीवन, तो आज हम अपने Sliding Window मैकेनिज्म का क्वेश्चन नंबर फाइव करने वाले हैं। ये Leetcode का हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, बट टू बी ऑनेस्ट अगर आप इसको समझ जाओगे तो आपको ये हार्ड नहीं लगेगा, ठीक है। और इसको इजी बना देंगे अच्छे से हम लोग। Leetcode नंबर 76, ठीक है। क्वेश्चन का नाम है Minimum Window Substring, ठीक है। क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Sliding Window में one of the best questions मुझे लगता है ये, ठीक है। एक काफ़ी कंपनीज ने पूछ रखा है इस क्वेश्चन को। पहला है Google, FactSet, Amazon, Microsoft, Codenation, MakeMyTrip, Streamoid Technologies, Media.net, है ना। तो इसी से पता चलता है कि कितना पॉपुलर और अच्छा क्वेश्चन होगा ये, ठीक है। तो क्वेश्चन देखते हैं, इनपुट और आउटपुट से समझते हैं क्वेश्चन क्या है, ठीक है। <clears throat> तो इनपुट में आपको दो स्ट्रिंग दिया रहेगा, एक एस और एक टी, ठीक है। आपको सबसे छोटा विंडो ढूंढना है एस में, आपको एस में सबसे छोटा विंडो ढूंढना है, ठीक है, जिसमें ये जो टी है ना प्रेजेंट हो, टी के सारे कैरेक्टर्स प्रेजेंट हो, ठीक है। सारे कैरेक्टर प्रेजेंट होने चाहिए और ज़रूरी नहीं है कि इसी ऑर्डर में हो, कोई भी ऑर्डर हो सकता है, बट सारे कैरेक्टर प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। और फ्रीक्वेंसी भी सेम होनी चाहिए। अगर मान लेते हैं यहाँ पर ए अगर दो बार होता ना इसमें, तो उस विंडो जो आप निकालोगे ना सबसे छोटा विंडो, उसमें भी ए दो बार होना चाहिए, मतलब frequency should also be same, ठीक है। तो क्वेश्चन थोड़ा सा सिंपल है, मतलब समझने के लिए तो क्वेश्चन काफ़ी आसान है, ठीक है। तो इसमें अगर आप ध्यान दो तो एक तो विंडो मुझे ये दिख रहा है जिसमें ए बी और सी तीनों प्रेजेंट है। एक तो विंडो ये है, ए है, बी है, सी है, है ना। एक तो विंडो ये मिल गया, ठीक है। और एक विंडो है ये देखो सी बी ए, इसमें ये दोनों है, है ना। और एक विंडो है जो सबसे छोटा है और उसमें ए बी सी तीनों प्रेजेंट है, ये वाला, ये हमारा आंसर भी है, ठीक है। तो पहले वाले विंडो का लेंथ क्या था, एक दो तीन चार पाँच छः था। दूसरे वाले विंडो का था एक दो तीन चार पाँच छः था। ये वाले विंडो का है चार है। तो ऑब्वियस ये हमारा मिनिमम है, तो यही हमारा आउटपुट भी है, ठीक है। तो अब देखते हैं इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। और ये बिल्कुल क्लियर है, देख के ही पता चल रहा है, क्वेश्चन पढ़ के भी चल रहा है कि ये Sliding Window से बेस्ट बन पाएगा, ठीक है। Sliding Window ही इसका सोल्यूशन हो सकता है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कि कैसे सॉल्व करते हैं इसको, ओके। तो देखो यार, देखो जो मैं कहानी बताऊंगा ना उससे ये क्वेश्चन सही में बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। तो एकदम स्टेप बाय स्टेप समझो कि कैसे अप्रोच लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो ये चीज़ देखो कि आपको जो टी दे रखा है ना, जिसको आपको ढूंढना है एस में, तो टी जो दे रखा है, तो आप जब एस में इटरेट कर रहे होगे तो आपको पता होना चाहिए ना कि अच्छा अगर ये ए है तो क्या ये ए टी में प्रेजेंट है कि नहीं, तो ये पता करने के लिए आपको टी के सारे कैरेक्टर्स कहीं स्टोर करने पड़ेंगे ताकि अच्छे से क्विक एक्सेस कर सको। तो बेस्ट होता है मैप, ठीक है। और आपको फ्रीक्वेंसी भी सेम रखनी है, है ना, तो फ्रीक्वेंसी का भी पता होना चाहिए आपको कि कौन कैरेक्टर कितनी बार आया, तो मैप ही बेस्ट है इसके लिए, ठीक है। और इनपुट में दे रखा है कि लोअर केस अल्फ़ाबेट और अपर केस भी अल्फ़ाबेट हो सकता है, ठीक है। तो मैप ही चुना मैंने, ठीक है। तो पहले क्या करते हैं, टी में जितने लेटर्स हैं सबको मैप में स्टोर कर देते हैं। तो टी में सबसे पहला लेटर कौन सा है, ए है। ए कितनी बार आया है, एक बार आया है। दूसरा लेटर है बी, बी कितनी बार आया है, एक बार आया है। तीसरा लेटर है सी, सी कितनी बार आया है, एक बार आया है। चलो हमने सबसे पहला काम तो कर लिया, सबसे पहला काम कर लिया, ठीक है। अब ये देखो कि अब मैं, हाँ, और एक चीज़ ये सोचो कि क्वेश्चन में दे रखा है कि भाई जितने कैरेक्टर्स हैं उतने कैरेक्टर्स होने चाहिए। अगर ए दो बार है तो आपके विंडो में ए दो बार ही होना चाहिए, बी एक बार है तो बी एक बार, सी एक बार है तो एक बार होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब आपको जितना इसका काउंट ऑफ कैरेक्टर्स है ना टी का, आपको उतने तो होने ही चाहिए आपके विंडो में, ठीक है। तो काउंट निकाल यहाँ लिख के रख लेते हैं, काउंट रिक्वायर्ड, है ना, एक वेरिएबल बना लेंगे। कितना काउंट रिक्वायर्ड है, एक दो तीन, है ना। इसको यहाँ मार्क करके रख लेते हैं कि हमें तीन काउंट रिक्वायर्ड होंगे, ठीक है। चलो यहाँ तक तो क्लियर है। अब देखो यहाँ पर आते हैं, मैं हूँ आई, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, जे यहाँ से स्टार्ट करते हैं, और मैं अभी यहाँ पर हूँ, ठीक है। देखो सबसे पहले तो ये देखो कि अगर ये जो मेरा कैरेक्टर है ए, जिस पे मैं अभी खड़ा हूँ, ठीक है, जिस पे अभी मैं खड़ा हूँ, अगर इसकी वैल्यू मैप में प्रेजेंट है और ग्रेटर देन ज़ीरो है, ठीक है, प्रेजेंट है और ग्रेटर देन ज़ीरो है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये हमारे टी में होगा, तभी तो मैप में प्रेजेंट है, है ना। और ग्रेटर देन ज़ीरो है, इसका मतलब हमें चाहिए ये कैरेक्टर। तो चलो कैरेक्टर चाहिए तो हमने ए को ले लिया, ठीक है, हमने ए को ले लिया। तो हमारा काउंट रिक्वायर्ड अब एक घट जाएगा ना। देखो यही मेन स्टेप है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि काउंट रिक्वायर्ड हमारा घट जाएगा क्योंकि हमें एक कैरेक्टर ए मिल गया, और एक कैरेक्टर जो ए मिला है, कैसे पता कि ये मिला है, मैंने मैप में चेक कर लिया, ठीक है। और मैप में ये ग्रेटर देन ज़ीरो है, अगर ज़ीरो रहता तो काउंट रिक्वायर्ड क्यों घटाते हैं, है ना। हमें चाहिए तो वो मिल गया मैप से। काउंट भी देखो ए का जो काउंट है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है, मतलब हमें एक कैरेक्टर मिल सकता है यहाँ से। तो मैंने क्या किया, एक कैरेक्टर मिल गया मुझे, ए को ले लिया। और देखो काउंट रिक्वायर्ड को मैं चेंज कर रहा हूँ, अभी माइनस माइनस कर रहा हूँ काउंट रिक्वायर्ड को। मैंने काउंट रिक्वायर्ड को कर दिया टू, क्योंकि एक कैरेक्टर मुझे ए मिल चुका है। यहाँ तक बात समझ में आ गई, ठीक है। और हाँ, मैप में भी तो अपडेट करना पड़ेगा, आप जिस कैरेक्टर में हो उसको तो आपको अपडेट करना ही करना है, ठीक है। तो अभी आप ए पर हो ना, तो ए का मैप में काउंट को अपडेट करो। तो देखो मैंने ए का जो काउंट है इसको हटा के मैं यहाँ पर माइनस माइनस कर रहा हूँ, तो ज़ीरो हो गया, ठीक है, ज़ीरो हो गया। चलो ठीक है, अब देखो, अब आगे बढ़ाते हैं जे को। हाँ, काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो हो गया है क्या? अगर काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो हो गया मतलब हमें एक विंडो मिल चुका है जिसमें सारे कैरेक्टर्स टी के प्रेजेंट हैं। अभी तो मिला है नहीं, काउंट रिक्वायर्ड तो ज़ीरो हुआ है नहीं, तो तब देखा जाएगा जब ज़ीरो होगा, ठीक है। पहले आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब मैं आ-, बढ़ता हूँ आगे, तो मैं आ गया अब यहाँ पर, जे मेरा यहाँ पर है, ठीक है। सबसे पहले तो ये देखो कि क्या हमारे पास मैप में डी है, ठीक है, ग्रेटर देन डी, अगर डी है भी तो उसका काउंट ग्रेटर देन ज़ीरो है क्या? नहीं है। तो हम काउंट रिक्वायर्ड को घटाएंगे ही नहीं, क्योंकि हमें डी चाहिए ही नहीं अपने टी के लिए। टी में डी है क्या? नहीं है ना, तो डी चाहिए ही नहीं, ठीक है। तो और, और मैंने क्या बोला था कि चलो मैं जिस कैरेक्टर में हूँ उसका काउंट घटाना तो है ही मैप में, ठीक है। तो इसको भी मैप में यहाँ पर घटा देंगे, ठीक है। स्टार्टिंग में तो ये नहीं रहा होगा क्योंकि टी में डी था नहीं, बट अभी जब ट्रैवर्स कर रहे हैं ना तो डी हमें मिला, बट डी हमें चाहिए नहीं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो डी लिखा और उसको माइनस माइनस कर दिया। तो डी तो, अ, डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़ीरो होती है, तो उसमें माइनस वन करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा डी, ठीक है। माइनस वन का मतलब हुआ कि हमें चाहिए ही नहीं, है ना, ये हमें चाहिए ही नहीं, हमारे टी में है ही नहीं है। चलो ठीक है, क्योंकि मैं जिस कैरेक्टर में हूँ मुझे उसको माइनस करना ही करना है उसकी फ्रिक्वेंसी को, ठीक है। चलो ठीक है, मैं यहाँ पर आ गया, ओ है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये देखो कि मैप में हमारे ओ है क्या? नहीं है हमारे ओ, ठीक है। तो हम अपने रिक्वायर्ड काउंट को चेंज ही नहीं करेंगे, है ना, ठीक है। ओ हमारे मैप में नहीं है और इसकी फ्रिक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो भी नहीं है, ठीक है। तो हम अपने रिक्वायर्ड काउंट को कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। मेरे हर एक वर्ड को ध्यान से सुनना, ठीक है। तो चलो ठीक है, मतलब ओ की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, एज इट इम्पैक्ट्स नथिंग, है ना। तो ओ को मैंने यहाँ पर डाल दिया ठीक है, इसी तरह ओ को भी मैंने यहाँ डाल दिया माइनस वन करके। ठीक है, यहाँ पर ओ डाल दिया माइनस वन करके। चलो ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। अब आ गए बी पे। ठीक है, जे हमारा बी पर आ गया। सबसे पहले तो ये देखते हैं कि भाई मैप में हमारे पास बी है, अगर है तो उसकी फ्रिक्वेंसी क्या ग्रेटर देन ज़ीरो है? यस, ग्रेटर देन ज़ीरो है, मतलब हमें चाहिए, इट इज़ रिक्वायर्ड। ठीक है, तो चलो बी को भी ले लेते हैं। तो मैंने क्या किया, बी को भी ले लिया, और अगर ले लिया तो काउंट रिक्वायर्ड भी घटाना पड़ेगा। तो काउंट रिक्वायर्ड टू से अब हटा के मैंने काउंट रिक्वायर्ड को वन कर दिया, है ना, वन कर दिया। और मैप में भी तो अपडेट करना पड़ेगा। मैंने क्या बोला, मैप में तो उस कैरेक्टर की फ्रिक्वेंसी घटानी ही घटानी है। ठीक है, तो बी की फ्रिक्वेंसी को घटा के मैंने मैप कर दिया ज़ीरो, माइनस माइनस किया तो। ठीक है, यहाँ तक सब कुछ क्लियर दिख रहा है। क्या हमारा काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो हुआ है अभी? नहीं, अभी भी एक चाहिए, तो अभी भी हम कुछ नहीं कर रहे हैं, अभी आगे ही बढ़ते चलेंगे। चलो ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं अगर बोल रहे तो। ओके, मैं आ गया अब यहाँ पर। ठीक है, क्या हमारे पास ई है मैप में और उसकी फ्रिक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? नहीं है, तो काउंट रिक्वायर्ड में कोई असर नहीं पड़ेगा। हाँ, लेकिन ई की फ्रिक्वेंसी को हमें माइनस माइनस तो करना ही करना है। ठीक है, तो ई को भी मैंने यहाँ पर डाल दिया और माइनस वन कर दिया। ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं क्योंकि काउंट रिक्वायर्ड अभी भी वन ही है, आगे बढ़ना ही पड़ेगा मुझे, है ना। अब आ गया मैं यहाँ पर सी पर, जे यहाँ पर आ गया। क्या सी हमारे मैप में प्रेजेंट है और उसकी फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? ग्रेटर देन ज़ीरो है मतलब मुझे चाहिए होगा ना, it it must be required. तो रिक्वायर्ड पर तो हमें, हम क्या करेंगे, सी को ले लेंगे। तो मैंने क्या किया, सी को ले लिया, तो काउंट रिक्वायर्ड मेरा एक घट जाएगा, तो काउंट रिक्वायर्ड मेरा घट गया। ठीक है, काउंट रिक्वायर्ड हो गया ज़ीरो। ये क्लियर है। और जिस कैरेक्टर में उसकी फ्रिक्वेंसी तो हमें घटानी ही घटानी है, तो सी की फ्रिक्वेंसी घटा के मैंने कर दिया यहाँ पर ज़ीरो। ठीक है, अब फिर क्या चेक करते थे कि क्या हमारा काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो हो चुका है। काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो का मतलब क्या हुआ कि सारे कैरेक्टर्स टी के मिल गए हैं हमें। और सही बात भी है, अगर आप ध्यान दो तो आपको सारे कैरेक्टर्स सच में मिल चुके हैं इस विंडो में। ठीक है, आपका जे यहाँ पर है और आई यहाँ पर है। ठीक है, आपको तो मिल चुका है। ठीक है, अब देखो ध्यान से, कि अब तो ये मुझे विंडो मिल चुका है जो कि जिसमें सारे कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। तो इस विंडो का लेंथ देख लेते हैं, ठीक है। अब देखो अगर पॉसिबल है तो इस विंडो को श्रिंक कर सकते हैं क्या, ठीक है। अगर पॉसिबल है तो can I shrink this window, देखते हैं। तो पहले तो ये देख लेते हैं कि ये विंडो, अ, की साइज़ क्या है, छः है ना इस विंडो के size, J minus I plus one है ना, विंडो का साइज़ सिक्स है, ठीक है। स्टार्टिंग में मैंने विंडो के साइज़ को म-, मान लेते हैं विंडो साइज़ को, विंडो साइज़ को मैंने स्टार्टिंग में इन्फिनिटी मांग रखा था और अभी छः आ गया है, तो ऑब्वियस है छः छोटा है, तो मैंने इसको अपडेट कर दिया सिक्स है। चलो ये तो ठीक है, बट मैं एक और चीज़ करना चाहता हूँ। अभी जो विंडो मिला है मैं चाहता हूँ कि मैं इसको और छोटा कर सकता हूँ क्या, तो छोटा कहाँ से करेंगे, लेफ्ट साइड से, आई की तरफ से, है ना, छोटा आई की तरफ से करेंगे। तो देखते हैं if we can shrink it. चलो ठीक है, और श्रिंक कब तक करेंगे, जब तक मेरा काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो ही रहना चाहिए। काउंट रिक्वायर्ड पे असर पड़ गया मतलब वो विंडो में वो कुछ तो मिस कर गए आप, कोई करेक्टर मिस हो गया, तो काउंट कैरेक्टर, काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो ही रहना चाहिए, ठीक है, काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो ही रहना चाहिए, लेकिन श्रिंक कर सकते हैं कि नहीं वो चेक करते हैं। चलो ठीक है, तो श्रिंक करते हैं। तो श्रिंक में कौन हेल्प कर रहा है हमारी, आई, आई वेरिएबल, आई यहाँ पर है। चलो ठीक है, तो सबसे पहले तो मैंने क्या बोला कि अगर, अगर श्रिंक करेंगे तो ऑब्वियस है विंडो से बाहर चला जाएगा, मतलब आई को अगर मैं यहाँ शिफ्ट करता हूँ तो ये वाला पार्ट विंडो से बाहर चला जाएगा ना, तो उसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी, है ना, क्योंकि अब तो विंडो में है नहीं, तो फ्रिक्वेंसी को मैप में अपडेट करना पड़ेगा, प्लस वन करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले तो अभी आई कहाँ पर है, कैरेक्टर नंबर ए पर है ना, आई कैरेक्टर नंबर ए पर है, ठीक है। तो ए की फ्रिक्वेंसी तो पहले बढ़ा देते हैं कि इसको अभी हम हटाने वाले हैं अपनी इससे विंडो से, तो ए की कैरेक्टर, ए की फ्रिक्वेंसी ज़ीरो है यहाँ पर, तो हमने इसको कर दिया वन, बढ़ा दिया, यहाँ वन कर दिया, ठीक है, ये तो ठीक है। अब इसके बाद मैं ये भी चेक करूँगा कि अच्छा क्या हमारा जो ए है उसकी फ्रिक्वेंसी क्या ग्रेटर देन ज़ीरो हो चुकी है, यस ग्रेटर देन ज़ीरो हो चुकी है, आपने प्लस प्लस किया तो ग्रेटर देन ज़ीरो हो गई ना, है ना, ग्रेटर देन ज़ीरो हो गई मतलब काउंट रिक्वायर्ड अब असर पड़ेगा हमारे काउंट रिक्वायर्ड में। आपके विंडो से आपने ए को निकाल दिया, ठीक है, और ए तो हमें चाहिए था, तो यहाँ पर, अम, काउंट रिक्वायर्ड वन हो गया। अब तो देख रहे हो काउंट रिक्वायर्ड को प्लस प्लस कर दिया मैंने, वन हो गया, ठीक है। तो ध्यान दो मैंने क्या चेक किया कि क्या ए की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है, ग्रेटर देन ज़ीरो हो गई मतलब हमें वो चाहिए होगा, है ना। मतलब हमने विंडो से ऐसे कैरेक्टर को निकाल दिया जो हमारे टी में था, है ना, तभी तो वो ग्रेटर देन ज़ीरो हुआ, ठीक है। तो चलो आई, आई को बढ़ना तो था, तो आई तो बढ़ गया, ठीक है, आई यहाँ पर बढ़ गया, आई आ गया अब यहाँ पर, ठीक है, आई आ गया यहाँ पर, ठीक है, आई तो आ गया यहाँ पर, बट आप ये देखो कि काउंट रिक्वायर्ड अब वन है, मतलब हम और श्रिंक नहीं कर सकते हैं, है ना। अब हमें क्या करना होगा, अब हमें जे को बढ़ाना होगा ये देखने के लिए कि क्या हमें ए मिल सकता है, क्योंकि बी और सी तो है। अब आगे जाके जे ए को ढूंढना चाहेगा, है ना। ओके, तो यहाँ पर अब हम ए को ढूंढते हैं, आई तो अभी यहीं पर रहने दो, ठीक है। ओके, अब जे अपने जर्नी में आगे निकलेगा, ठीक है, ठीक है। तो अभी ध्यान दो, आई और जे के बीच में कौन-कौन से कैरेक्टर हैं हमारे पास, बी और सी हैं, है ना। देखो दोनों में मैंने मार्क कर रखा है और उन दोनों की फ्रीक्वेंसी भी ज़ीरो है यहाँ पर मैप में, ठीक है। ए की फ्रीक्वेंसी वन हो गई थी क्योंकि उसको हमने विंडो से निकाल दिया, वो आई और जे के विंडो में ए अभी नहीं है, उसी को सर्च करने के लिए अभी जे आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो जे को मैंने बढ़ा दिया आगे, अब जे आ गया यहाँ पर, चलो ठीक है। अब यहाँ पर ओ आ गया, तो सबसे पहले तो ये देखो भाई कि जो ओ है हमारे मैप में, क्या उसकी फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? नहीं है। देखो ओ की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है क्या? नहीं, ये तो माइनस वन है। तो भाई हमारे काउंट रिक्वायर्ड में कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमें ये चाहिए नहीं है, हमें रिक्वायरमेंट ही नहीं है इसकी, तो काउंट रिक्वायर्ड को नहीं छेड़ेंगे, नहीं घटाएंगे, ठीक है। और हाँ, ओ, ओ जिस फ्रिक्वेंसी, जिस कैरेक्टर पर जे आता है उसकी फ्रिक्वेंसी हमें घटानी तो पड़ती है, तो इसको माइनस वन को घटा के और माइनस टू कर देंगे इसको, है ना। तो ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है भाई, कि मुझे तो तुम नहीं चाहिए भाई, माइनस टू हो जाओ तुम, और भी घटते चले जाओ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब जे आगे बढ़ेगा, काउंट रिक्वायर्ड अभी भी वन है देखो, इसीलिए मैंने अभी कुछ, कुछ कर नहीं रहा, मैं बढ़ाते चला जा रहा हूँ जे को। काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो होगा तब मतलब हमें एक विंडो मिल चुका होगा, ठीक है। अब आया डी, तो मैं पूछता हूँ कि भाई मैप में डी की फ्रिक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? नहीं है, ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है मतलब मुझे नहीं चाहिए, इसकी रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ठीक है। तो डी की फ्रीक्वेंसी को और घटा दो, माइनस वन था ना तो माइनस टू कर दो, ठीक है। चलो डी भी आगे बढ़ जाएगा, अभी भी मेरा काउंट रिक्वायर्ड वन ही है, वन है, ज़ीरो नहीं है। ई आया, ई की फ्रीक्वेंसी क्या ग्रेटर देन ज़ीरो है? नहीं है, मतलब ये हमें नहीं चाहिए, ठीक है। तो ई को भी और घटा दो, माइनस टू कर दो, ठीक है, और घट गया ई। और काउंट रिक्वायर्ड अभी भी वन है तो कुछ नहीं कर सकते हैं, आगे ही बढ़ना पड़ेगा। अब आ गया बी, ठीक है, तो क्या बी की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है मैप में? नहीं है। बी की बी की frequency greater than zero map में है नहीं, तो काउंट रिक्वायर्ड में कोई असर नहीं पड़ेगा। ठीक है, काउंट रिक्वायर्ड में कोई असर नहीं पड़ेगा। चलो ठीक है, कुछ नहीं किया, लेकिन हाँ बी की फ्रीक्वेंसी को घटाना तो पड़ेगा ही, तो बी की फ्रीक्वेंसी को हमने माइनस वन कर दिया। ठीक है, ओके। अब जे आगे बढ़ जाएगा, अभी भी काउंट रिक्वायर्ड वन ही है। जे जब यहाँ पर आया तो जे ने देखा कि अच्छा जो ए की जो ए है उसकी फ्रीक्वेंसी मैप में वन है, मतलब मुझे चाहिए ए, है ना, तो काउंट रिक्वायर्ड मतलब एक घटेगा अब, क्योंकि एक चाहिए था और एक मिल गया, तो इस काउंट रिक्वायर्ड को मैंने कर दिया ज़ीरो, वन था ना, माइनस मैंने किया तो ज़ीरो हो गया। ठीक है, उसके बाद क्या करते थे कि इसके मैप में अपडेट करते थे। ए, ए मुझे मिला है तो ए को मैंने ले लिया यहाँ पर, तो इसकी फ्रीक्वेंसी माइनस माइनस की तो ज़ीरो हो गया। ठीक है, ठीक है, अब देखो जे आगे तो बढ़ाएंगे, बट उससे पहले ये देख लो काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो है, मतलब हमें एक ऐसा विंडो मिल चुका है जिसमें सारे कैरेक्टर रिक्वायर्ड कैरेक्टर मिल चुके हैं, और वो, वो विंडो मेरा ये है, देखो ध्यान से देख रहे हो, इसमें हमारा ए भी है, बी भी है, सी भी है। ठीक है, तो अब काउंट रिक्वायर्ड अगर ज़ीरो है तो निकाल लेते हैं विंडो का साइज़ क्या है, देखते हैं। J minus I plus one कितना हो जाएगा, ten minus one plus one, ten आ गया। विंडो साइज़ छः था पहले हमारा और अभी टेन आया है, तो छः ही अच्छा था ना, तो मतलब ये विंडो साइज़ तो मुझे नहीं चाहिए। ठीक है, तो अब तो ये चेक करेंगे कि भाई श्रिंक कर सकते हैं, देखते हैं कितना छोटा कर सकते हैं इसको। तो छोटा करने में कौन हेल्प करता था, आई करता था। ठीक है, तो आई को चलो घटाना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, अब आई को श्रिंक करते हैं, तो आई है हमारा यहाँ पर, ठीक है, आई यहाँ पर है। ठीक है, तो पहले तो आई बारी डी की, ठीक है, तो डी की फ्रीक्वेंसी मैंने क्या बोला, डी को अभी हम निकालने वाले हैं अपने विंडो से, तो डी की फ्रीक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी। तो ठीक है, डी की फ्रीक्वेंसी यहाँ पर हमने माइनस टू था ना डी का, ये रहा डी का फ्रीक्वेंसी माइनस टू है, तो माइनस टू में प्लस वन कर देंगे तो माइनस वन हो जाएगा। चलो ठीक है, माइनस वन है, अभी भी तो माइनस वन ही है, अभी भी तो लेस देन ज़ीरो है। क्यों? क्योंकि मुझे तुम चाहिए ही नहीं कभी भी, तुम टी में हो ही नहीं। ठीक है, तो तुम हमेशा नेगेटिव में ही रहोगे। चलो बढ़िया है, ठीक है, माइनस वन। अब देखते हैं कि क्या डी की फ्रीक्वेंसी जो जिस करेक्टर पे मैं हूँ उसको घटा तो दिया, बट क्या डी की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? ग्रेटर देन ज़ीरो होती मतलब वो हमें चाहिए होती, बट ये ग्रेटर देन ज़ीरो हो ही है ही नहीं, तो हम काउंट रिक्वायर्ड को इम्पैक्ट नहीं करेंगे। काउंट रिक्वायर्ड मेरा अभी भी ज़ीरो ही रहेगा, और सही बात भी है, ज़ीरो होना भी चाहिए क्योंकि डी हमें चाहिए ही नहीं था। अब मेरा आई आगे बढ़ जाएगा, आई मेरा आ गया यहाँ पर, ठीक है, ओ पर है, ठीक है। तो सबसे पहले तो भाई ओ का देख लेते हैं, ओ की फ्रीक्वेंसी को प्लस वन कर देते हैं, तो माइनस टू में प्लस वन करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा, है ना, तो माइनस वन हो गया ये। फिर देख लेते हैं कि क्या ओ की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो हो गई है? नहीं, ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं हुई है, क्योंकि, और सही बात भी है, नहीं होनी चाहिए थी क्योंकि मुझे ओ चाहिए ही नहीं, हमारे टी में ओ है ही नहीं, ठीक है, तो कभी वो ग्रेटर देन ज़ीरो होगा ही नहीं। चलो ठीक है, तो काउंट रिक्वायर्ड को मैं अभी भी नहीं छेड़ूंगा। अब मैं आ गया बी पर, ठीक है, अब मैं आ गया बी पर, तो पहले तो बी की फ्रीक्वेंसी, सॉरी आई को भी यहाँ ले आते हैं, हाँ आई ऐसे लिख लेते हैं इधर, ठीक है। अब मैं आ गया बी पर, तो पहले तो बी की फ्रीक्वेंसी में प्लस वन कर देते हैं, तो देखो पी की फ्रीक्वेंसी अभी माइनस वन है, उसमें प्लस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। ध्यान देना यहाँ इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ पर ज़ीरो हो गया, ठीक है। और अब मैं फिर से वही क्वेश्चन पूछ दूंगा, पूछूंगा कि क्या बी की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? नहीं, ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है, ठीक है, ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है, इसीलिए मैं काउंट रिक्वायर्ड को अभी नहीं कुछ करूँगा, काउंट रिक्वायर्ड में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि ग्रेटर देन ज़ीरो अभी बी है ही नहीं। तो चलो ठीक है, अभी आई यहाँ पर आ गया, ठीक है। <clears throat> अब देखो ई, ई पर हैं अभी हम, तो ई हमारा, ई की फ्रीक्वेंसी को हम बढ़ाएंगे, माइनस वन हो जाएगा। क्या ई की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो हो गई? नहीं हुई, तो मैं काउंट रिक्वायर्ड को नहीं छेड़ूंगा। चलो ठीक है, अब आई मेरा यहाँ पर आ गया, सी, ठीक है। तो सी, जब सी है तो सी की फ्रीक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी, आई अगर सी पर है तो, क्योंकि विंडो से हटाएंगे इसको, श्रिंक करने की कोशिश कर रहे हैं, तो सी को वन कर दिया, ठीक है, सी को मैंने वन कर दिया। अब मैं फिर वही चेक करूँगा कि क्या सी की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है। भाई ग्रेटर देन ज़ीरो हो चुका है, इसका मतलब सी हमें चाहिए होगा, इसको विंडो से हटा नहीं सकते हैं, है ना। देखो टी में सी है तो काउंट रिक्वायर्ड को मैं प्लस वन करूँगा कि भाई मैंने विंडो को तो श्रिंक कर दिया है, बट श्रिंक करते करते मैंने सी को हटा दिया जो कि हमें चाहिए था। तो यहाँ से आई जो है, हाँ मतलब यहाँ पर हमने आई फिर यहाँ पर आ गया, ठीक है। सी को तो हटा दिया विंडो से, लेकिन काउंट रिक्वायर्ड भी वन कर दिया, क्योंकि देखो अब दे, ध्यान दो इस विंडो पे, अब जो मेरी विंडो बची है ये वाली विंडो आई और जे के बीच की विंडो, इसमें सच में सी नहीं है, इसमें बी है ए और सी नहीं है। और सही बात भी है, देखो मैप में भी सी वन हो चुका है, मतलब हमें एक सी चाहिए, काउंट रिक्वायर्ड भी वन है क्योंकि हमें एक सी चाहिए। देख रहे हो कितना सिंक में चल रहा है सारा चीज़।
यही होता है। देखो क्वेश्चन इसीलिए अच्छा है, इसमें ना बहुत चीज़ें, छोटी चीज़ें ध्यान देनी है आपको। चलो ठीक है, अब सिंस काउंट रिक्वायर्ड हमारा वन आ चुका है तो अब हमें जे को भेजना पड़ेगा। जे तुम आगे जाओ और जो बचा कुचा करेक्टर है उसको ढूंढ के लाओ। तो अब जे आएगा रेस्क्यू में, ठीक है। तो जे भैया अब जाएंगे आगे, तो जे आ गया यहाँ पर, जे आ गया यहाँ पर, ठीक है। और हाँ, हर बार आप जब आई को मूव कर रहे थे ना, तो हर बार आप चेक करते रहना कि सबसे छोटा विंडो कौन सा मिला था, है ना। इससे पहले वाले में याद करो, मैं पीछे जाता हूँ फिर से, इसके पहले वाले में जे यहाँ था, सॉरी, और आई यहाँ था ना इसके पहले वाले में, तो हमने विंडो साइज़ चेक नहीं किया था उस वक्त। चेक कर लेते हैं अभी भी, ten minus five plus one, ठीक है, ये सिक्स आया। तो हमारा विंडो साइज़ भी पहले सिक्स ही था, अभी भी सिक्स ही है, तो कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं है, ठीक है। चलो ठीक है, मतलब कुछ फ़ायदा नहीं हुआ इतना। आई यहाँ पर था ना नेक्स्ट टाइम में, आई यहाँ पर था और हमने जे को बोला था जे भैया आप आगे जाओ और बाकी करेक्टर को ढूंढ के लाओ। तो जे भैया आ गए नाइन पर, ठीक है, इलेवन पर आ गए, एन पर। तो एन तो हमारे मैप में है नहीं, ठीक है, एन तो हमारे मैप में है नहीं, तो काउंट रिक्वायर्ड पे कोई असर ही नहीं पड़ेगा क्योंकि हमें एन चाहिए ही नहीं है, एन हमें रिक्वायर्ड ही नहीं है, तो काउंट रिक्वायर्ड पे कोई असर नहीं पड़ेगा। बट हाँ, एन को डाल के भाई उसकी फ्रिक्वेंसी माइनस वन कर दिया, माइनस माइनस करके, ठीक है। अब जे भैया आगे जाएंगे क्योंकि काउंट रिक्वायर्ड अभी भी वन है, तो जे आगे जाएगा अपनी जर्नी में। तो जे आ गया अब लास्ट में यहाँ पर, जे आ चुका है लास्ट में, है ना, ट्वेल्व पर, ट्वेल्व वाले इंडेक्स पर, यहाँ जगह नहीं इसीलिए साइड में लिख दिया है, ठीक है। तो अब आ गया सी पर, देखो अब ये इंपॉर्टेंट पार्ट है क्वेश्चन का, ठीक है। तो सी पर आ गया, तो पहले तो देखते हैं कि क्या सी की फ्रिक्वेंसी मैप में ग्रेटर देन ज़ीरो है। यस है ग्रेटर देन ज़ीरो, मतलब हमें चाहिए, ये रिक्वायर्ड है। तो सबसे पहले तो काउंट रिक्वायर्ड को माइनस माइनस करो, तो काउंट रिक्वायर्ड हो गया हमारा ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद मैप में घटाओ, मैप में तो अपडेट करना ही करना है, अब जिस कैरेक्टर पे उसको मैप में अपडेट करना ही करना है। तो मैप में घटाया तो वन को कर दिया ज़ीरो, ठीक है, जे की फ्रिक्वेंसी हो गई ज़ीरो। चलो ये भी कर दिया। अब देखते हैं कि क्या हमारा काउंट रिक्वायर्ड ज़ीरो हो चुका है। यस ज़ीरो हो चुका है, मतलब हमें एक ऐसा विंडो मिल गया है जिसमें तीनों कैरेक्टर हैं। देख लेते हैं आई से जे के बीच का जो विंडो है इसमें क्या ए बी सी है क्या? ए है, बी है, सी भी है। वेरी गुड, मतलब हमें विंडो मिल गया। चलो ठीक है, अच्छी बात है। बट मैंने क्या कहा था, विंडो को श्रिंक करने की कोशिश करते हैं, छोटा कर सकते हैं क्या आई के साइड से। अब आई भैया आएंगे रेस्क्यू पर, ठीक है, अब आई आएगा रेस्क्यू पर हमारे लिए। वी विल सी कि आई और श्रिंक कर सकते हैं क्या। चलो ठीक है, देखते हैं आई को श्रिंक करके, ठीक है। अब देखो तो आई अभी है ओ पर, ठीक है। तो ठीक है, ओ अभी विंडो से बाहर निकलेगा तो ओ की फ्रीक्वेंसी बढ़ानी तो पड़ेगी। तो चलो ओ की फ्रीक्वेंसी माइनस वन थी ना, बढ़ा दिया तो ओ की फ्रीक्वेंसी ज़ीरो हो गई। तो फिर मैं क्वेश्चन करूँगा कि क्या ओ की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है, मतलब हमें ये चाहिए ही नहीं था कभी, तो काउंट रिक्वायर्ड में कोई असर नहीं पड़ेगा। चलो ठीक है, तो आई आगे बढ़ गया। आई जब आगे बढ़ा तो देख रहे हो अभी हमारा विंडो छोटा होता जा रहा है, है ना, एक दो तीन चार पाँच छः, अभी भी छः साइज़ का विंडो है तो कुछ अपडेट नहीं करेंगे, ठीक है। अब आई आया है डी पर, तो डी की फ्रीक्वेंसी बढ़ा देते हैं, माइनस वन है ना, तो बढ़ा दिया तो ज़ीरो हो गया। क्या डी की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है? नहीं, तो काउंट रिक्वायर्ड पर कोई असर नहीं पड़ेगा, पड़ना भी नहीं चाहिए क्योंकि डी हमें चाहिए ही नहीं था। टी में डी कहाँ है देखो, चलो ठीक है, अभी देखते हैं। अ, अब आई आगे बढ़ेगा, चलो ठीक है, आई आगे तो बढ़ गया। अब विंडो साइज़ देख रहे हो कितना हो गया, पाँच हो गया है window size, J minus I plus one. तो विंडो साइज़ को चलो अपडेट कर देते हैं, विंडो साइज़ मेरा हो गया पाँच, ठीक है, पाँच तो हो गया। हाँ, लेकिन आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि पाँच जब हुआ था तो आई कहाँ पर था, आई एट्थ इंडेक्स पे था, तो वो भी नोट करके रख लेते हैं, है ना, स्टार्ट आई, क्योंकि आपको स्ट्रिंग भेजना है ना रिस्पॉन्स में, लेंथ थोड़ी भेजना है। तो ये पता कर लेंगे कि कहाँ से मेरा मिनिमम विंडो स्टार्ट हुआ है, उसको भी स्टोर करते चलेंगे ताकि लास्ट में हम आई से लेकर विंडो साइज़ तक का स्ट्रिंग भेज सकें। तो चलो ठीक है, स्टार्ट आई में एट को डाल लिया कि भाई एट वाला जो इंडेक्स है ना, वहीं से जो मुझे विंडो साइज़ मिला था वो सबसे छोटा मिला था। चलो ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, बहुत बढ़िया, विंडो साइज़ और छोटा हो चुका है, ठीक है। और ई की फ्रिक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है, ई की फ्रिक्वेंसी बढ़ा के ज़ीरो कर दिया है ना, ज़ीरो कर दिया यहाँ पर। अब ज़ीरो किया तो पूछते हैं कि ई की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो है क्या? नहीं, ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है, ठीक है। तो हम काउंट रिक्वायर्ड पे कोई असर नहीं होगा, होना भी नहीं चाहिए क्योंकि ई जो है हमारे टी में है ही नहीं, देख रहे हो। तो चलो ठीक है, अब आई आगे बढ़ जाएगा। अब आई जब आगे बढ़ा, ठीक है, तो सबसे पहले तो भाई मैं ये खुश हो गया कि विंडो साइज़ और कम हो गया है, देखो चार हो गया है, तो विंडो साइज़ को मैं सबसे पहले और कम कर देता हूँ, चार, ठीक है। और कम तो हुआ है, अच्छी बात है, तो हम मुझे स्टार्ट आई भी चेंज करना पड़ेगा, है ना, कि कहाँ से मुझे सबसे कम वाला मिला, कौन से इंडेक्स से, नाइन से मिला, तो मैंने यहाँ नाइन लिख दिया, स्टोर कर लिया स्टार्ट आई में नाइन को, बहुत बढ़िया। अब बी मिला है तो बी की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देते हैं, बी की फ्रीक्वेंसी को कर दिया वन। क्या बी की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो हो चुकी है? यस, ग्रेटर देन ज़ीरो हो चुकी है। तो यहाँ पर काउंट रिक्वायर्ड पर भी असर पड़ेगा, तो इसको भी मैंने प्लस प्लस करके काउंट रिक्वायर्ड को वन कर दिया। होना भी चाहिए था क्योंकि देखो बी जो है वो आपके है टी में, ठीक है, तो आप उसको विंडो से हटा रहे हो तो आपकी, आपकी रिक्वायरमेंट भी बढ़नी चाहिए। वन आ गया अब, है ना, काउंट रिक्वायर्ड भी बढ़ के वन हो गया।
ठीक है, अब आई यहाँ पर आएगा। अच्छा हाँ, अभी आई क्यों आएगा यहाँ पर, हाँ नहीं ठीक है, आई तो आगे बढ़ गया बट काउंट रिक्वायर्ड वन हो चुका है। इसका मतलब अब जे को आगे बढ़ना पड़ेगा, जे अब अपने जर्नी पे आगे बढ़ेगा और जो बचा कुछ अब वन करेक्टर उसको ढूंढेगा। लेकिन अब जे जब आगे बढ़ेगा तो वो आउट ऑफ दी बाउंड हो गया, मतलब हमारा सफ़र ख़त्म हो चुका है। और जो फाइनल हमारा आंसर आया कि भाई सबसे छोटा विंडो साइज़ वो था चार, जो कि था ये, है ना, ये वाला बी ए एन सी। और कहाँ से स्टार्ट हुआ था? इंडेक्स नंबर नाइन से स्टार्ट हुआ था, देख रहे हो, इसीलिए मैंने स्टार्ट आई को स्टोर कर लिया था हर बार। ठीक है, अब आप सबस्ट्रिंग निकाल सकते हो आराम से, है ना। नाइन्थ इंडेक्स से लेकर चार लेंथ का स्ट्रिंग ले लो, नाइन्थ इंडेक्स से लेकर चार लेंथ का स्ट्रिंग ले लो, ये वाला B A N C, B A N C, यही आपका आंसर भी था, देख रहे हो। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है यार, ठीक है। मैंने अभी जो स्टोरी बताई ना, बिल्कुल एकदम वैसी ही वै, की वैसी कोड भी करूँगा लाइन बाय लाइन, ठीक है। आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। आई एम प्रिटी श्योर कि आपको ये हार्ड तो नहीं लगेगा, ईजी भी ठीक है मैं नहीं बोलूँगा, चलो मीडियम तो बना दिया है मैंने इस क्वेश्चन को, आई एम प्रिटी श्योर। तो एकदम बिल्कुल इसी तरह लाइन बाय लाइन कोड करते हैं और इसी तरह स्टोरी सुना सुना कर कोड करेंगे ताकि आपको और भी अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो चलिए कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए इसका कोडिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो लेंथ निकाल लेते हैं, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ और, ये आपको पता होना चाहिए कि आपको टी को ढूंढना है ना एस में। अगर टी का ही लेंथ बड़ा हो गया एस से तब तो कुछ मिल, मिल तब तो पॉसिबल ही नहीं है ना। मतलब अगर टी डॉट लेंथ ही बड़ा हो जो आपको ढूंढना है एस में, तब तो मिल ही नहीं सकता वो ना, तब तो एम्प्टी रिटर्न भेज दो, ठीक, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि हम एक मैप्स रख लेंगे, ठीक है, मैप रख लेते हैं, अनऑर्डर मैप कर लेते हैं, ठीक है। अब मैप में स्टोर कर लेते हैं, ठीक है, अपने किसको, टी को, ठीक है, M P of C H plus plus. तो ये हमने स्टोर कर लिया, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब इसके बाद required count is equal to कितना था, टी डॉट लेंथ ना, ये हमारा रिक्वायर्ड काउंट है। फिर दो वेरिएबल रखा था हमने, I is equal to zero, J is equal to zero, ठीक है। उसके बाद विंडो साइज़ जो हमें निकालना है, अभी मान लेते हैं कि वो इन्फिनिटी है, इंट मैक्स है, ठीक है। और स्टार्ट आई को हम स्टोर कर लेंगे, ठीक है।
स्टार्ट आई को हम स्टोर कर लेंगे। स्टोर नहीं भी करो तो चलेगा, जहाँ पर आपको मिनिमम विंडो मिल रहा है उधर ही आप सबस्ट्रिंग निकाल लो, लेकिन बार बार बीच में सबस्ट्रिंग निकालोगे तो वो स्लो हो जाएगा ना। एक ही बार बढ़िया वाला स्टार्ट आई जो मिल जाएगा उसको लास्ट में सबस्ट्रिंग निकाल लिया जाएगा, ठीक है। तो अभी स्टार्ट आई ज़ीरो रखते हैं, अभी तो कुछ हमें मिला है नहीं, ठीक है। तो अब स्टोरी स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे बताया था मैंने। स्टोरी स्टार्ट्स, ठीक है। हमारे सफ़र में जे निकलेगा, ठीक है, जे ढूंढेगा हमारे सारे कैरेक्टर्स को, ठीक है। तो सबसे पहला कैरेक्टर क्या है मेरा, एस ऑफ जे है ना, चलो ठीक है। तो सबसे पहले क्या देखते थे कि क्या हमारे मैप में इस सी एच का जो फ्रीक्वेंसी है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है। ग्रेटर देन ज़ीरो है मतलब हमें चाहिए होगा ना वो, मतलब हमें रिक्वायर्ड है, तो मतलब रिक्वायर्ड काउंट को अब हम माइनस माइनस कर सकते हैं क्योंकि हमें रिक्वायर्ड है वो, तो हमने एक ले लिया मैप से। अगर और मैप में उसकी फ्रिक्वेंसी घटानी तो है ही हर बार, ये तो करना ही है आपको, ठीक है। हाँ, अब ये सब करने के बाद मैंने क्या बोला था कि अगर रिक्वायर्ड काउंट ज़ीरो मिल गया, ठीक है, स्टार्ट श्रिंकिंग द विंडो, है ना, ज़ीरो जब तक है तब तक श्रिंक करते रहो, ठीक है। हाँ, अभी करंट विंडो साइज़ भी निकाल लो, है ना, J minus I plus one, और अगर मेरा जो, अ, विंडो साइज़ है, जो, जो हमारा रिजल्ट होगा वो अगर बड़ा है करंट विंडो साइज़ से, तो ऑब्वियस अपडेट करना होगा, हमें और बढ़िया वाला मिल चुका है, मतलब अगर ऐसा है तो विंडो साइज़, विंडो साइज़ ना करके मिन विंडो साइज़ बना देते हैं इसको, मिन विंडो साइज़ ज़्यादा अच्छा नाम लग रहा है ये, है ना, मिन विंडो साइज़ इधर भी अपडेट कर देते हैं। चलो मिन विंडो साइज़, अ, को अपडेट कर देंगे करंट विंडो साइज़ से, ठीक है। और हाँ, ये हमें कहाँ से मिला है, है ना, स्टार्ट आई को मैं आई स्टोर कर लेंगे, चलो बढ़िया है, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि सबसे पहले तो जिस कैरेक्टर में मैं आई है, शिफ्ट कर रहे हैं ना, श्रिंक कर रहे हैं ना, तो पहले तो उसकी फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देते हैं। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि अगर उसकी फ्रीक्वेंसी एस ऑफ आई की फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन ज़ीरो हो गई, ग्रेटर देन ज़ीरो होगी मतलब हमें चाहिए होगा वो, लेकिन हमने इसको विंडो से निकाल दिया, तो हमारा रिक्वायरमेंट भी अब बढ़ेगा ना, तो हमारा रिक्वायर्ड काउंट भी प्लस प्लस करना पड़ेगा हमें, राइट, मेक सेंस? बिल्कुल वैसे ही बता रहे हैं जैसे स्टोरी था हमारा, ठीक है। कोई भी आई होप कोई भी डाउट नहीं हो रहा होगा आपको यहाँ पर, बिल्कुल जैसे बताया था बिल्कुल वैसे ही है, ठीक है। और हाँ, अब विंडो श्रिंक कर रहे हैं तो आई प्लस प्लस भी करते चलो, ठीक है। चलो बढ़िया, यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा, ये सब ख़त्म।
ये हमारा वाइल वाला लूप था, ठीक है। अब जब ये वाइल लूप ख़त्म हो गया, मतलब रिक्वायर्ड काउंट अब ज़ीरो नहीं रहा, मतलब अब जे को आगे बढ़ना पड़ेगा, तो जे तो भाई बढ़ेगा आगे अपने सफ़र में, तो जे प्लस प्लस कर दिया, ठीक है। ये पूरे लूप से हम जब बाहर निकल जाएंगे, ये हमारा पूरा ख़त्म हो जाएगा, तो तब तक हमें अपना मिल चुका होगा आंसर, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि क्या हमारा जो विन विंडो साइज़ है, अगर वो इंट मैक्स ही रह गया, अगर वो इंट मैक्स ही रह गया मतलब हमें मिला ही नहीं, तब तो रिटर्न कर देंगे, तब तो रिटर्न कर देंगे एम्प्टी स्ट्रिंग। और अगर ऐसा नहीं है, मतलब हमें मिल चुका है, तो सबस्ट्रिंग निकाल लेंगे एस डॉट सब टी आर। याद करो स्टार्ट आई हम इसीलिए स्टोर कर रहे थे, सबस्ट्रिंग निकालने में हेल्प आता है ना, स्टार्ट आई और जो हमारा विंडो साइज़ है, मिन विंडो साइज़, इतने साइज़ का सबस्ट्रिंग चाहिए, ठीक है। सबमिट करके देखते हैं। तो क्वेश्चन तो बहुत मज़ेदार है यार, इसको जब बनाया था तो बहुत ही अच्छा लगा था, ठीक है। क्या गड़बड़ है, रिटर्न नहीं होना चाहिए था, ठीक है, हाँ। अगर minimum window size int max है तो एम्प्टी रिटर्न करेंगे, अगर इंट मैक्स नहीं रहा मतलब हमने मिनिमम विंडो साइज़ पक्का कुछ निकाला होगा अंदर, है ना, तो वो भेज रहे हैं। सारे एग्जाम्पल test cases रन करते हैं। Great, we have passed all the test cases, example test cases, इसको सबमिट कर लेते हैं। And we have passed all the test cases and we have successfully solved this question. I hope आपको समझ में आया हो। ये Minimum Window Substring का सबसे अच्छा क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, इससे बहुत सारी, अ, चीज़ें क्लियर होती हैं, ठीक है। कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में रेज करो, I try to help you out. See you guys in the next video, thank you.